हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग बात करेंगे मन के बारे में, ठीक है। तो हम लोग मन के बारे में बहुत ही शॉर्ट में देखेंगे कि मन क्या होता है, ठीक है। तो मन की निरुक्ति है मन ज्ञाने धातु से, ठीक है। मन जो आपका शब्द बना है वो मन ज्ञाने धातु से मन शब्द की उत्पत्ति होती है, ठीक है। मन ज्ञाने धातु से मन शब्द की उत्पत्ति होती है। फिर इसके पर्याय, पर्याय इसके तीन हैं, ठीक है, अतीन्द्रिय, सत्व और चेतस, ठीक है। मन को तीन नामों से जाना जाता है, एक अतीन्द्रिय, एक सत्व और एक चेतस, ठीक है। तो मन को अतीन्द्रिय क्यों कहा जाता है, ठीक है, ऐसा भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मन को अतीन्द्रिय क्यों कहा जा-, कहा जाता है। तो मन जो है, मन सभी इंद्रियों से परे है और सभी इंद्रियों से श्रेष्ठ है। मन जो है वो सभी इंद्रियों से परे है और सभी इंद्रियों से श्रेष्ठ है, इसलिए मन को अतीन्द्रिय कहा जाता है, ठीक है। और इसके दो पर्याय और हैं, सत्व और चेतस, ठीक है। फिर आता है इसे उपाधि, तो इसे उभयेंद्रिय की उपाधि दी जाती है। मन जो है उभयेंद्रिय कहा जाता है, उभय का मतलब होता है दोनों, ठीक है। मन जो है उभयेंद्रिय है, यानी कर्मेंद्रिय भी है, ठीक है, यानी मन जो है वो कर्मेंद्रिय भी है और ज्ञानेंद्रिय भी है, यानी मन जो है वो कर्म भी करता है और ज्ञान भी कराता है। जो मन है उसे उभयेंद्रिय माना गया है, यानी कर्मेंद्रिय और ज्ञानेंद्रिय दोनों ही है, इसलिए इसको उभयेंद्रिय कहते हैं। फिर आता है आपका लक्षण, ठीक है, कि मन का लक्षण क्या है। तो मन का लक्षण है ज्ञान का होना या ना होना, मन का लक्षण है, ठीक है। ज्ञान का होना, ज्ञान का होना या ना होना जो है वो मन का लक्षण है, ठीक है। इसका श्लोक है लक्षणम मनसो ज्ञानस्य भावो भावो एव च, ठीक है, सति ही आत्मेन्द्रियार्थानां सन्निकर्षे न वर्तते, ठीक है। तो मन का जो लक्षण है वो ज्ञान का होना या ना होना है, मन का लक्षण बताया गया है। फिर विषय, मन के क्या विषय हैं, तो मन के जो हैं चिंतन करना, विचार करना, ऊहापोह, ध्येय और संकल्प, पांच विषय मन के बताए गए हैं, ठीक है। कौन कौन से? चिंतन करना, विचार करना, चिंत्य विचार, ऊहा, ध्येय, संकल्प, ठीक है। इसका श्लोक है चिंत्यम विचार्यम च ऊहाम च ध्येयम संकल्पम एव च, ठीक है, यानी कि जो मन के जो वो गुण हैं, मतलब जो उसके विषय हैं वो पांच हैं। चिंतन करना, चिंतन यानी किसी चीज़ का चिंतन करना, ठीक है, उसे रिपीटिशन करना, ठीक है, उसे बार बार रिपीट करना, चिंतन करना, उसका ध्यान करना। और विचार क्या है, जो आपने ध्यान किया है उसके बारे में, उसके अच्छाई और बुराई के बारे में सोचना, ऊहा क्या है, तर्क वितर्क, ऊहा पोह की भावना, ठीक है। ध्येय, उसका ध्यान करना। और संकल्प यानी जो हम कोई निश्चय करते हैं कि हमें ऐसा करना है, ठीक है, तो उसको संकल्प कहते हैं। फिर आता है गुण। तो मन के जो हैं वो दो गुण हैं, दो गुण बताए गए, अणुत्वम चा एकत्वम चा दो गुणों मनसा स्मृतो, ठीक है। अणुत्व और एकत्व मन के दो गुण हैं। मन जो है वो अणु है, ठीक है, अणु रूप में विराजमान है और एकत्व है, एक है मन, ठीक है, अनेकत्व नहीं है। मन का गुण क्या है, एकत्व है और अणुत्व है, ठीक। और फिर इसके कर्म जो हैं वो भी दो हैं, इंद्रिय अभिग्रह और स्वस्य निग्रह, ठीक है, यानी इंद्रियों को अपने विषयों में प्रेरित करना और गलत विषयों में जाने से उनको रोकना, ठीक है, और गलत विषयों को ग्रहण करने से रोकना और इंद्रियों को अपने विषयों को ग्रहण करना, करवाना, ठीक है, उन्हें उसमें प्रेरित करना। उसके मन के दो दोष होते हैं, रज और तम, ठीक है, रज और तम दो दोष होते हैं मन के। फिर आता है स्थान। तो मन का स्थान जो है वो हृदय बताया है, ठीक है, सभी आचार्यों ने मन का स्थान हृदय बताया और कार्य का जो उसका स्थान है वो सिर है, मस्तिष्क है, और जो संपूर्ण शरीर इसका कार्य क्षेत्र है, ठीक है। वैसे मन जो है वो हृदय में रहता है, लेकिन हृदय में रहकर वो अपना कार्य नहीं कर सकता, इसलिए उसके कार्य का जो स्थान है, कार्य का स्थान है वो इसका सिर है, मस्तिष्क, ठीक है, ब्रेन में रहता है। और जो उसका संपूर्ण शरीर जो है वो उसका कार्य क्षेत्र है। फिर इसकी उत्पत्ति, जो मन की जो उत्पत्ति है वो अहंकार से बताई गई है। किसने? सांख्य दर्शन ने। जो सांख्य दर्शन है वो मन को अहंकारिक मानते हैं। अहंकार जैसा कि उनका जो सृष्टि उत्पत्ति क्रम है, उन्होंने 25 तत्व बताए हैं, अव्यक्त महान अहंकार। तो अहंकार जो सात्विक राजसिक तामसिक, जो सात्विक और राजसिक अहंकार होते हैं उनके मिलने से 11 इंद्रियों की उत्पत्ति होती है, जिनमें से एक मन होता है जो कि उभय इंद्रिय होता है। तो उसकी उत्पत्ति उन्होंने अहंकार से बताई है। जब सात्विक और राजसिक जब अहंकार मिलते हैं तो इंद्रियां बनती हैं, उसी में मन भी होता है। लेकिन आयुर्वेद ने मन को भौतिक बताया है, ठीक है। आयुर्वेद ने मन को क्या बताया है? भौतिक बताया है, यानी पंच महाभूतों से निर्मित है, ठीक है। जो मन है वो पंच महाभूतों से निर्मित है, ऐसा आयुर्वेद मानता है। तो हम एक बार फिर एट अ ग्लांस बहुत जल्दी जल्दी देखते हैं कि मन क्या है, ठीक है।
तो मन की जो निरुक्ति है वो मन ज्ञान धातु मन बना है। पर्याय इसके तीन है, अतीन्द्रिय, सत्व, चेतस। इसको अतीन्द्रिय इसलिए कहा जाता है, इसको अतीन्द्रिय इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये सभी इंद्रियों से परे है और श्रेष्ठ है, ठीक है। उपाधि इसो इसे उभयेंद्रिय कहा जाता है क्योंकि ये कर्म भी करता है, ज्ञान भी कराता है, कर्मेंद्रिय भी उभय ज्ञानेन्द्रिय भी, इसलिए इसे उभयेंद्रिय कहा जाता है, ठीक है। लक्षण इसका क्या है? लक्षणम मनसो ज्ञान से भावो भाव एवं सती आत्मेन्द्रियाता नाम सन्निकर्षेण वर्तते। तो ज्ञान का होना या ना होना जो है वो मन का लक्षण बताया गया है। विषय इसके पांच हैं, चिंतन करना, विचार करना, ऊहा, ध्येय और संकल्प, ठीक है। गुण इसके दो हैं, अणुत्व और एकत्व। अणुत्वम चा एकत्वम चा दो गुणों मनसा स्मृतो, ठीक है। जो कर्म है, कर्म भी इसके दो हैं, इंद्रिय विग्रह, स्वस्थ निग्रह, यानी इंद्रियों को अपने कार्यों में अपने अर्थों को ग्रहण करने के लिए प्रेरित करना और गलत विषयों में जाने से रोकना, ठीक है, इंद्रियों को। और दोष इसके दो हैं, दोष इसके दो हैं, रज और तम, ठीक है। और स्थान इसका है हृदय, सभी आचार्यों ने इसका स्थान हृदय होता है। लेकिन कार्य का स्थान जो है वो सिर और या मस्तिष्क बताया है, और संपूर्ण शरीर इसका कार्य क्षेत्र है। उत्पत्ति अहंकार से मानी है सांख्य दर्शन ने, और भौतिक माना है आयुर्वेद ने इसे जो है पंच महाभौतिक माना है, ठीक है, पंच महाभूत से निर्मित माना है, ठीक है।